Hello friends, welcome to my YouTube channel walk with me. तो दोस्तों, आज अपन देखने वाले हैं राजस्थान के एकीकरण से रिलेटेड महत्वपूर्ण प्रश्न। चलिए मैं आप लोगों को बताता हूँ इससे संबंधित कुछ बातें। तो दोस्तों, आप लोगों को पता ही होगा राजस्थान के एकीकरण में उन्नीस रियासतें प्लस तीन ठिकाने शामिल थे। वो उन्नीस रियासतें कौन कौन सी थी मैं एक बार बता देता हूँ आप लोगों को। जयपुर, जोधपुर, जैसलमेर, बीकानेर, उदयपुर, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली, कोटा, बूंदी, टोंक, झालावाड़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, सिरोही, किशनगढ़, प्रतापगढ़ और शाहपुरा। ये उन्नीस रियासतें अपने राजस्थान के एकीकरण में शामिल थी। इसके साथ ही तीन ठिकाने भी शामिल थे अपने एकीकरण में। वो तीन ठिकाने कौन कौन से हैं देखिए। नीमराणा जो कि अलवर में है, दूसरा है लावा जो कि टोंक में है, तीसरा है कुशलगढ़ कुशलगढ़ जो कि बांसवाड़ा में है। तो ये उन्नीस रियासतें और तीन ठिकाने राजस्थान के एकीकरण में शामिल थी। चलिए देख लेते हैं अब कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। स्टार्ट करते हैं। अलवर, भरतपुर, धौलपुर व करौली रियासतों को मिलाकर मत्स्य संघ की स्थापना की गई थी सत्रह मार्च 1948 को। राजस्थान एकीकरण सात चरणों में हुआ था दोस्तों, जिनमें से मत्स्य संघ पहला चरण था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पूर्व राजस्थान की स्थापना जिसमें बांसवाड़ा, कुशलगढ़, बूंदी, डूंगरपुर, झालावाड़, किशनगढ़, कोटा, प्रतापगढ़, शाहपुरा व टोंक आदि शामिल थे। 25 मार्च 1948 को, जो कि राजस्थान के एकीकरण का दूसरा चरण था। संयुक्त राजस्थान की स्थापना में पूर्व राजस्थान की उदयपुर रियासत भी सम्मिलित किस दिनांक को की गई थी? 18 अप्रैल 1948 को, जो कि एकीकरण का तीसरा चरण था दोस्तों। एकीकरण का तीसरा चरण था जिसे संयुक्त राजस्थान नाम दिया गया था। नेक्स्ट देखते हैं, वृहत राजस्थान संघ की स्थापना संयुक्त राजस्थान में बीकानेर, जैसलमेर, जोधपुर राज्यों को मिलाकर हुई थी तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को हुई थी। देखो, वृहत राजस्थान एकीकरण का चौथा चरण था जिसमें ट्रिपल जे जयपुर, जोधपुर, जैसलमेर और Bikaner, J J triple J B, Jaipur, Jodhpur, Jaisalmer और बीकानेर। वृहत राजस्थान एकीकरण का चौथा चरण था जिसमें ये रियासतें शामिल की गई थी।
संयुक्त बृहत्तर राजस्थान का निर्माण मत्स्य संघ को वृहत राजस्थान में मिलाकर किया गया था 15 मई उन्नीस सौ उनपचास को। मत्स्य संघ जिसका गठन 17 मार्च 1948 को हुआ था, 17 मार्च 1948 को हुआ था, को वृहत राजस्थान में मिलाकर संयुक्त वृहत राजस्थान का निर्माण किया गया था। एक बात बता दूं दोस्तों मैं आप लोगों को, जो ये मत्स्य संघ नाम दिया गया था के एम मुंशी के द्वारा सुझाया गया था, के एम मुंशी के द्वारा सजेस्ट किया गया था इस नाम को। नेक्स्ट देखते हैं, सुरई सिरोही रियासत को संयुक्त वृहत राजस्थान में मिलाकर इसका नाम राजस्थान कर दिया गया था 26 जनवरी उन्नीस सौ उनपचास को। सिरोही आबू और देलवाड़ा को छोड़कर, आबू और देलवाड़ा, आबू देलवाड़ा को छोड़कर सिरोही को राजस्थान में विलय किया गया था। राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 को स्वीकृत तथा वर्तमान राजस्थान की स्थापना हुई, जिसके अंतर्गत अजमेर, मेरवाड़ा, आबू तहसील, सुनेल टप्पा का भाग सम्मिलित तथा कोटा जिले का सिरोंज सब डिवीजन अलग कर मध्य भारत में मिला दिया गया था 1 नवंबर 1956 को। आधुनिक राजस्थान या वर्तमान राजस्थान का निर्माण एकीकरण का सातवां चरण या अंतिम चरण था इस, इस समय 1 नवंबर 1956 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृहत राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री थे पंडित हीरालाल शास्त्री। राजस्थान संघ की राजधानी थी कोटा। स्वतंत्रता प्राप्ति के समय राजस्थान में देसी रियासतें थी, 19 देसी रियासतें थी और 3 ठिकाने थे, जो कि मैं पहले ही बता चुका हूं आप लोगों को। कौन सा राज्य राजस्थान संघ में शामिल होने का पक्षधर नहीं था? उदयपुर राज्य। मत्स्य संघ का राज्य अध्यक्ष था धौलपुर का राजा उदयभान सिंह। उदयभान जो कि धौलपुर का शासक था। किस राज्य का शासक मत्स्य संघ का राज प्रमुख बना? धौलपुर का उदयभान सिंह। मत्स्य प्रदेश की राजधानी थी अलवर। मत्स्य संघ के प्रधानमंत्री थे शोभाराम कुमावत। केंद्र शासित प्रदेश अजमेर मेरवाड़ा कब राजस्थान में विलय हुआ? 1 नवंबर 1956 को। 1 नवंबर 1956 को। चलिए आगे देखते हैं।
स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात किस राज्य को सीधा केंद्र प्रशासन में शामिल कर दिया, कर लिया गया था? अलवर को। राजस्थान में अंग्रेजों की प्रथम संधि कब और किससे हुई थी? तो नवंबर सन 1817 में हुई थी। अंग्रेजों के साथ प्रथम संधि करने वाली राजस्थान की प्रथम रियासत करौली थी 15 नवंबर 1817 को। 15 नवंबर 1817 को करौली रियासत थी। दूसरी रियासत थी कोटा और तीसरी रियासत थी सिरोही। तो ये अंग्रेजों से संधि करने वाली प्रथम रियासत करौली, कोटा और सिरोही थे। राजस्थान के निम्न भागों पर किस राजपूत वंशों का आधिपत्य था? कोटा के निकट मंडोर में परिहार वंश का आधिपत्य था। आठवीं शताब्दी में जैसलमेर में भाटी वंश का स्थापत्य था। सन अठारह ग्यारह सौ अट्ठाईस में जयपुर में कछवाहा वंश का स्थापत्य आधिपत्य था और सन तेरहवीं शताब्दी में मारवाड़ में राठौड़ वंश का आधिपत्य था। तो इसमें राइट आंसर होगा सी। जाट वंश का अठारहवीं शताब्दी के मध्य में किन भूभागों पर आधिपत्य था? भरतपुर और धौलपुर पर। सन 1817 में टोंक रियासत का क्षेत्र किस सरदार को दिया गया था? सरदार अमीर खां को। अजमेर राज्य अंग्रेजों के नियंत्रण में कब चला गया? 28 जुलाई 1818 को। उन्नीसवीं शताब्दी के मध्य में अंग्रेजों ने समस्त रियासतों को पूर्णतया अपने नियंत्रण में लाने के एकीकरण के विचार को क्यों त्याग दिया था? अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के कारण। आगे देखते हैं। भारत स्वतंत्रता कानून जिसके अंतर्गत रियासतों को यह अधिकार दिया गया कि स्वतंत्र रहे या किसी भी संघ भारत या पाकिस्तान में मिले, कब लागू हुआ? तेईस जून उन्नीस सौ सैंतालीस को। राजस्थान के एकीकरण की प्रक्रिया में तीव्र गति आई थी। गोडसे द्वारा महात्मा गांधी की हत्या के बाद, मेव जाति के विद्रोह के कारण, भरतपुर के सांप्रदायिक दंगों के कारण, कतिपय राज्यों के प्रति पाकिस्तान संघ में विलय के प्रयत्नों के कारण। तो इसमें सभी राइट आंसर है। आंसर होगा इसमें डी। भारतीय संघ में शामिल होने का निर्णय सैनिक कार्यवाही के बाद लिया जयपुर के। राजस्थान के एकीकरण का श्रेय जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल को। राजस्थान दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है तीस मार्च को। राजस्थान एकीकरण में कुल कितना समय लगा? आठ वर्ष सात माह और ग्यारह दिन का समय राजस्थान को एक, राजस्थान के एकीकरण में लगा है। राजस्थान एकीकरण में योगदान देने वाली समिति कौन सी है? अखिल भारतीय देसी राज्य लोक सेवा परिषद। इसके प्रथम अध्यक्ष बाबा रामचंद्र राव थे।
बाबा रामचंद्र राव थे। किस जाट नरेश को प्रारंभ में अखिल भारतीय देसी राज्य लोक सेवा परिषद का सदस्य नहीं बनाया गया, लेकिन 18 मार्च 1948 को उसे इस समिति का अंग बनाया गया था, देशराज को। पूर्व राजस्थान में किस ठिकाने को मिलाया गया था? कुशलगढ़ ठिकाने को पूर्व राजस्थान में मिलाया गया था। राजस्थान में तीन ठिकाने हैं, जिनमें से नीमराना ठिकाना मत्स्य संघ में शामिल किया गया था। नीमराना ठिकाने को मत्स्य संघ में शामिल किया गया था और दो ठिकाने लावा व कुशलगढ़ को राजस-, पूर्व राजस्थान में शामिल किया गया था। संयुक्त राजस्थान के प्रधानमंत्री कौन थे? माणिक्य लाल वर्मा। मोहनलाल सुखाड़िया आधुनिक राजस्थान के मुख्यमंत्री थे। आधुनिक राजस्थान के मुख्यमंत्री जो कि 1 नवंबर 1956 को एकीकरण हुआ था, सातवां चरण। उसके बाद देखिए संयुक्त राजस्थान के राज प्रमुख थे सॉरी गोकुल लाल असावा। गोकुल लाल असावा राजस्थान संघ के प्रधानमंत्री थे। राजस्थान संघ के प्रधानमंत्री थे गोकुल लाल असावा। नेक्स्ट देखते हैं, मत्स्य संघ के राज प्रमुख कौन थे? मत्स्य संघ के राज प्रमुख धौलपुर के उदयभान सिंह थे। देखिए कोटा के भीम सिंह जो राजस्थान संघ के राज प्रमुख थे, राजस्थान संघ के राज प्रमुख कोटा के भीम सिंह थे और संयुक्त राजस्थान के राज प्रमुख उदयपुर के भोपाल सिंह थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, झालावाड़ नामक रियासत का निर्माण कब व किसके द्वारा किया गया था? झाला मदन सिंह द्वारा 1835 ईस्वी में, जो कि सबसे नवीन रियासत मानी जाती है। नवीन, सबसे नवीन रियासत मानी जाती है झालावाड़। भरतपुर के स्वतंत्रता सेनानी जो मत्स्य संघ के उप प्रधानमंत्री रहे हैं, जिन्हें जनता प्यार से दूसरा जवाहरलाल नेहरू कहती थी, का नाम है पंडित युगल किशोर चतुर्वेदी। निम्न में से किसका विलय वृहत राजस्थान के निर्माण हेतु संयुक्त राजस्थान में नहीं किया गया? नीमराना का, जो कि दोस्तों मैंने बताया था आपको ट्रिपल जे बी, जयपुर, जैसलमेर, जोधपुर और बीकानेर। राजस्थान के एकीकरण के समय, एकीकरण के सप्तम चरण के दौरान झालावाड़ जिले के किस क्षेत्र को मध्य प्रदेश में मिलाया गया था? सिरोंज को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के उस एकमात्र देसी रियासत का नाम बताइए जहां के शासक सुदर्शन देव ने पूर्ण उत्तरदायी शासन की स्थापना 14 अगस्त उन्नीस को कर दी थी। शाहपुरा रियासत। प्रथम देसी राज्य जहां सर्वप्रथम जनतांत्रिक और पूर्ण उत्तरदायी शासन की स्थापना हुई थी, शाहपुरा रियासत में।
भारतीय संविधान परिषद में मेवाड़ से भेजे जाने वाले दो प्रतिनिधि थे, सर टीवी राघवाचारी और माणिक्यलाल वर्मा। मैं अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूँ, चंद्रवीर सिंह ने उक्त कथन राजस्थान संघ के निर्माण के समय विलय पत्र पर हस्ताक्षर करते समय कहा। ये किस जिले के महारावल थे? बांसवाड़ा जिले के महारावल थे। ये कुछ एकीकरण से रिलेटेड क्वेश्चन थे, कुछ फैक्ट्स और बता देता हूँ मैं आप लोगों को। सबसे प्राचीन रियासत उदयपुर थी। एकीकरण से पूर्व राजस्थान में एकमात्र केंद्र शासित प्रदेश अजमेर मेरवाड़ा था। अजमेर मेरवाड़ा। सबसे नवीन रियासत जो कि पहले बता सक पहले बता चुका हूँ मैं आपको, आप लोगों को, झालावाड़ थी। सबसे नवीन रियासत झालावाड़। गठन हुआ था इसको 1838 में, ठीक है। इसके बाद क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत जोधपुर। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत थी जोधपुर और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटी रियासत थी शाहपुरा। सबसे छोटी रियासत शाहपुरा। नेक्स्ट देखते हैं, जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत जयपुर। दोनों अलग अलग चीज़ें हैं दोस्तों। और जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटी रियासत भी शाहपुरा। शाहपुरा ऐसी रियासत है जो जनसंख्या और क्षेत्रफल दोनों दृष्टि से सबसे छोटी है, जबकि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत जोधपुर है और जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत जयपुर है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे दोस्तों एकीकरण से संबंधित। धन्यवाद।